नमस्कार, आज मैं आपको बताऊंगी बहुत ही आसान और सरल तरीके से बाजू को जोड़ना। तो देखिए, जब हम बाजू की कटिंग कर लेते हैं तो उसकी चौड़ाई कम पड़ती है या आरुमल चौड़ाई में ज़्यादा होते हैं। तो देखिए, कुछ ऐसी गलतियां करते हैं कि हम बाजू को नहीं लगा पाते हैं। तो देखिए, सबसे पहले हमें जो तरीका है वो क्या है, जैसे हमने यहाँ पे गले में पट्टी भी लगा ली और सबसे पहले हमें लगानी है इसमें फिटिंग की सिलाई। जितनी भी हमें सिलाई लगानी है उतना हम यहाँ पे फिटिंग की सिलाई लगा लेंगे। तो ऊपर की साइड हमें एक इंच छोड़ना है। तो यहाँ पे मैंने दूसरे कलर का रील यूज किया है कि आपको अच्छे से दिखाई दे। और हमें ऊपर से ही फिटिंग की सिलाई लगानी है आरुमल के यहाँ से। तो देखिए, हमने यहाँ पे फिटिंग की सिलाई लगा ली है। तो यहाँ पे देखिए, हमने फिटिंग की सिलाई लगा ली है। तो यहाँ पे जैसे मैंने आपको बताया, हमें यहाँ पे एक इंच खुला रखना है। तो यहाँ पे हम बड़ी आसानी से बाजू को जोड़ सकते हैं। अब क्या करना है, देखिए यहाँ पे मैंने देखा है अधिकतर ये प्रॉब्लम आती है कि पीछे का शोल्डर हमारा यहाँ पे ज़्यादा निकलता है। तो इसको हमें थोड़ा सा ऐसे काटना है तिरछा, देखिए इस तरीके से, बस यहाँ से हमारा बराबर आना चाहिए। अब देखिए, अब हमारी ये बाजू है, तो बाजू को मैंने पूरा तैयार किया है। इसका जो भी चौड़ाई था उतना ही मैंने ले लिया और कटिंग कर ली। जो भी हमारा बॉर्डर था और कपड़े की चौड़ाई थी उतनी हमने कटिंग कर ली। तो यहाँ पे कितनी है, साढ़े सात इंच। अब हम इसको जोड़ेंगे। अब हैवी चेस्ट है तो हमने छः इंच के तो आरुमल लेने ही लेने हैं। तो अब हम इसको जोड़ेंगे कैसे वो देखें। अब देखें, सबसे पहले तो हम इसको नापेंगे। आरुमल के ऊपर रख के हमें ऐसे शुरू से ऐसे नापना है, इस तरीके से नापेंगे। तो देखिए, चौड़ाई कम पड़ेगी तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे इतना सारा कपड़ा आरुमल का ज़्यादा है। तो अब हम क्या करेंगे, इसमें हमारे पास जो भी कपड़ा बचा हुआ है कटिंग का, उसको हमें ऐसे करके तिरछा करना है। देखिए ऐसे कुन्ने से इस तरीके से हमने इसको तिरछा कर लिया। अब यहाँ पे देखिए, ये सीधी है लाइन है और यहाँ पे तिरछी है और यहाँ पे भी तिरछी है। तो ये सीधी लाइन है, इसको हमें जोड़ना है। इस तरीके से रखेंगे हम। यहाँ पे पहले हमें सिलाई लगानी है।
तो देखिए यहाँ पे हमें क्या करना है, जो ये सीधी लाइन है ना, इसको हमें ऐसे करके रख के सिलाई लगानी है। अब देखिए हमने यहाँ पे दोनों साइड सिलाई लगा ली है, इसके ऊपर भी सिलाई लगा लेंगे। अधिकतर ऐसा होता है चौड़ाई कम होती है कपड़े की, तो हमें इसी तरीके से चौड़ाई बढ़ानी है। तो यहाँ पे मोरी पे तो हमारी काफ़ी चौड़ाई है, तो यहाँ पे देखिए हम थोड़ा सा इसको ऐसे कर लें बराबर। अब हमें क्या करना है, बाजू को खींचना नहीं है, बस आरोमल के ऊपर रखते जाएंगे। यहाँ पे आरोमल के ऊपर रखना है और सिलाई लगानी है। एक बार और नाप लें। देखिए जो नए लोग हैं वो नापें ज़रूर, इस तरीके से नापना है। तो देखिए बराबर आ रही है ना। अब लगाते हैं। तो देखिए हमें एक जैसी सिलाई लगानी है, आधा इंच का ही कपड़ा दबाना है हमें, कम ज़्यादा नहीं करना। ना तो हम आरूमल को खींचेंगे ना बाजू को खींचेंगे। अब देखिए यहाँ पे हमारी ये बाजू जुड़ गई है इस तरीके से। अब जो भी हमारी सिलाई है फिटिंग की उस पर हम निशान लगाएंगे। तो देखिए हमारी बाजू की मोरी है दस इंच, तो हम यहाँ पे पाँच इंच पे निशान लगाएंगे इस तरीके से। अब ये निशान को हमें, ये सिलाई है ना, उसको हमें ऐसे करके जोड़ना है। और यहाँ पे भी देखिए एक बात का आपको ध्यान रखना है, जब हम ये सिलाई लगाएंगे ना तो देखिए आरोमल वाला जो कपड़ा है वो हम ऊपर की साइड रखेंगे, यहाँ से भी और पीछे की साइड से भी हम इसको ऐसे कर देंगे ऊपर की साइड।
तो देखिए इस तरीके से हम बड़ी आसानी से बाजू लगा लेते हैं। जो दिक्कत आती है वो हमारी चौड़ाई में ही आती है। और एक तरीका होता है लगाने का कि हम किस तरीके से जोड़ें, तो आधा आधा इंच का कपड़ा हमें दबाना है, वो भी बराबर, कम ज़्यादा नहीं करना है कपड़ा। इस तरीके से आधा आधा इंच का कपड़ा दबाते हुए हमें लगानी है सिलाई। तो यहाँ पे देखिए हमारी कितने अच्छे से बाजू लग गई और ये हमारा पीछे का साइड है। तो यहाँ पे देखिए कहीं पे भी झोल झाल नहीं है। और यहाँ पे क्या है, थोड़ा सा ही दिख रहा है कपड़ा। तो इससे क्या है कि अगर हम यहाँ पे एक टुकड़ी लगाते हैं तो गुंजाइश भी हमारी यहाँ पे है, तो इसको हम ढीला भी कर सकते हैं। तो इसलिए हमें यहाँ पे टुकड़ी लगानी पड़ती है। तो जब भी चौड़ाई कम है तो इसी तरीके से टुकड़ी लगाएं और बाजू को तैयार करें। आशा करती हूँ आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी है। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। जो नए लोग हैं वो वीडियो को पहली बार देख रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इससे क्या आने वाली जो नई वीडियो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। और कुछ सीखना है या पूछना है तो प्लीज़ नीचे कमेंट कीजिए, मैं आपकी सारी कमेंटें पढ़ती हूँ। और वीडियो को शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।